जो पॉवर आ रहे हैं वो हम क्या करेंगे एक junction पे सारी पॉवर को ले लेंगे तो लखनों से आई राजापूर से आई और हमने बस बार के एक constant potential चोवाल मान लेते हैं 33 KV का है यह तो 33 KV पर एक हमने ले रखा है same potential है तो सारी सारी जो पॉवर आ रहे हैं यहां पर आके current इस पर आ जाएगा बार होते हैं जो current करी करते हैं जंक्शन से ठीक है और एक junction की तरह वर करते हैं जहां पर incoming और outgoing current जो होंगे वह exchange होंगे तो these are the incoming current and these are the outgoing current तो यह सब काम जो होते हैं यह बस बार पर होते हैं clear हो गए यहां पर so this is a simple definition बाकी detail में आगे बात करेंगे ठीक है next यहां पर आजाता है earthing switch तो इस तरीके का जब भी switch देखोगे तो पीछे आपने अगर single line diagram देखोगे तो बहुत सारे कहां यूज करेंगे और किसका क्या purpose है तो वहां पर आपको concept बिल्कुल clear हो जाएगा अभी कीवल symbol का मतल़ समझे लो और उसका practical model देख लो कैसा होता है तो earthing switch जो होते हैं mechanical switching device होती है जैसा कि isolator होते हैं और यह क्या करते हैं particular part circuit के part को protect करते हैं from residual charges तो जैसा isolator करता है वैसा ही यह भी करते हैं थोड़ा सा यह कह सकते हो कि isolator के बाद हम लोग earthing switch को भी prefer करते हैं कि मतलब अगर कोई charge रह भी गया है तो उसको भी हम लोग earthing switch में cover कर लेंगे clear हो रहा है तो इसको और detail में हम लोग आगवा समय में discuss करेंगे तो circuit breaker से हमने current को break कर आइसुलेटर से आइसुलेट करा तो जो तुमने आइसुलेट करा है part उसमें भी तो कोई charge रह सकता है तो उस charge को भी neutralize करने के लिए earthing switch का इस्तमाल होता है ठीक है clear हो गए यहां पर एक हिंट दे दिया है मैंने जैसे for example यह current जा रही थी इस particular section में कोई दिक्कत है तो सबसे पहले circuit breaker करा तो circuit breaker से current खतम कर दी then हमने आइसुलेटर यहां से आइसुलेट कर दे section को अब इस section के अंदर हो सकता है कुछ charge रहे गए हो इन charges को भी तो neutralize करना है क्योंकि जो आदमी से पकड़ेगा वो चिपक जाएगा तो इस charges को neutralize करने के लिए हम लोग यहां पर एक अरतिंग सुच लगाएंगे ताकि इस पर्टिकल सेग्मेंट के भी चार्ज को neutralize करा सके तो इस तरीके से अब अर्थिंग सुच करनेक्ट हो जाएगा अभी देखो ओपिन है ना इस पर्टिकल पोजिशन में इस तरीके से ओपन है तो देखो यह यह क्या है यह भी इसी त देखो जाएगे